Aap ki Awaz के प्लेटफॉर्म पे आज मुलाकात कर रहे हैं doctor Anupam Kumar, professor homeopathy university Jaipur. आपको 25 साल से होम्योपैथी का अच्छा एक्सपीरियंस है। जी डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है Aap ki Awaz पे।
धन्यवाद।
जी, आज बात कर रहे हैं आपसे डायबिटीज़ की।
जी।
तो डायबिटीज़ है क्या बीमारी और क्या सिम्टम्स इसके रहते हैं?
देखिए, डायबिटीज़ एक बीमारी नहीं है बल्कि एक सिंड्रोम है। सिंड्रोम माने ग्रुप ऑफ सिम्टम्स।
जी जी,
उसमें केवल एक लक्षण के आधार पे हम किसी को डायबिटिक नहीं कह सकते।
नहीं कह सकते। हम्म
डायबिटीज़ के लिए हमें
हम्म
कुछ लक्षण का होना ज़रूरी है, कुछ सिम्टम्स का होना, जैसे ब्लड में शुगर ज़्यादा मात्रा में होना, और उसके साथ तीन लक्षण और हैं जो बहुत खास हैं डायबिटीज़ के लिए, वो हैं पॉलीडिप्सिया, पॉलीफेजिया और पॉलीयूरिया।
हम्म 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 हम्म
पॉलीडिप्सिया माने मरीज़ को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, पॉलीफेजिया मतलब भूख ज़्यादा लगती है, और पॉलीयूरिया माने पेशाब बार बार जाना पड़ता है।
ओके। हम्म जी।
तो ये तीन लक्षण, और इसके साथ में अगर खून में भी शुगर की मात्रा अधिक हो तो हम उसको डायबिटीज़ मानते हैं।
मेजरमेंट क्या रहता है अगर ब्लड की बात करें, मात्रा का क्या measurement?
देखिए, ये क्राइटेरिया जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड हम फॉलो करते हैं, as per Indian standard also, जो हमारी Indian Council of Medical Research है उसके हिसाब से जो हमारे क्राइटेरिया है इसका टेस्ट का, 100 से 125 मिलीग्राम परसेंट जिनको रहता है शुगर ब्लड में, उनको हम प्री डायबिटिक कहते हैं, खाली पेट।
As per Indian. जी। शुगर, ओके। खाली पेट, ओके।
और अगर वो 140 से ऊपर हो जाता है, 156, ये दोबारा लो आप,
हम्म हम्म हम्म
हमारे Indian Council of Medical Research और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से ब्लड शुगर की मात्रा अगर 100 से 125 के बीच में है खाली पेट, तो हम उनको प्री डायबिटिक कहते हैं।
जी। हम्म
प्री डायबिटिक मतलब भविष्य में उनको डायबिटीज़ होने के संभावना है।
संभावना है। जी।
और अगर 125 से ऊपर मात्रा चली जाती है शुगर की तो वो डायबिटीज़ मानी जाती है।
हम्म पेशेंट है।
इसी तरह खाने के बाद की मात्रा अगर 200 से ऊपर हो जाती है तो वो डायबिटीज़ का मरीज़ माना जाता है।
हम्म हम्म पेशेंट माना जाएगा। जी जी। क्या हम्म हम्म हम्म
इसके अलावा कुछ और भी टेस्ट हैं जिनसे हम कंफर्म करते हैं कि ये डायबिटीज़ का मरीज़ है कि नहीं, जैसे HbA1ac।
हम्म Okay, ये HbA1ac थोड़ा एक्सप्लेन करें क्या है ये?
HbA1ac एक स्पेसिफिक टेस्ट है जो ब्लड शुगर तो हमारी दिन की एक्टिविटी के हिसाब से कम ज़्यादा होती रहती है, पर HbA1ac एक स्पेसिफिक मार्कर है जो हमें बताता है पेशेंट को डायबिटीज़ है कि नहीं।
हम्म। कम ज़्यादा होता है जी। हम्म। जी।
तो उसमें अलग क्राइटेरिया होता है कि 5 से 6% है तो वो गुड कंट्रोल ऑफ शुगर है, 6% से ऊपर है तो वो डायबिटीज़ की संभावना और सिम्टम्स बढ़ते जाते हैं।
हम्म हम्म। जी जी। होम्योपैथी में क्या इलाज की इसमें संभावना है, आप देख रहे हैं क्या संभावना है? और क्योंकि आपने PhD भी किया हुआ है इसमें डायबिटीज़ में, तो थोड़ा हमारे व्यूवर्स को आप एक्सप्लेन करें क्या पॉसिबिलिटी है इसमें इलाज का, और क्या कम्प्लीटली क्योर किया जा सकता है ये स्टेज?
जी, डायबिटीज़ क्यूरेबल है होम्योपैथी से।
जी
होम्योपैथी एक विशेष पद्धति है इलाज करने की, जिसमें हम मरीज़ के सिम्टम्स ही नहीं देखते, हम मरीज़ का कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब उसकी शरीर की बनावट, उसकी नेचर और उसकी तमाम गतिविधियां जो दिनचर्या में होती हैं उस सब को कोरिलेट करके एक विशेष दवाई अपने उसमें से आर्मामेंट में से सोचते हैं जो इसके लिए ठीक बैठे, जो स्पेसिफिक पेशेंट।
जी। हम्म। जी। हम्म। दिनचर्या। जी। हम्म। डेवलप करते हैं स्पेसिफिक पेशेंट के लिए, पेशेंट के लिए स्पेसिफिक दवाई और वो।
हाँ, मतलब बिल्कुल, it is a specific medicine for the patient, not specific for the disease.
hmm. Okay.
तो वो बीमार को ठीक करेगी, बीमारी तो ऑटोमेटिकली ठीक हो ही जाएगी अगर बीमार सही हो जाएगा तो।
जी जी जी। तो होम्योपैथी के अलावा और क्या ट्रीटमेंट पॉसिबिलिटी है इसमें आपके इसमें डायबिटीज़ में?
जी, डायबिटीज़ एक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, तो हमें पेशेंट को इलाज के साथ साथ उसको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन भी बतानी होती है, जैसे डेली रूटीन एक्सरसाइज का, वॉकिंग का, साइकिलिंग का, जो जिस के लिए आसान है उस हिसाब से हम उसको वो रूटीन बताते हैं।
जी जी। हम्म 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 हम्म
इसमें वॉकिंग सबसे अच्छी एक्सरसाइज है। अगर आप हफ्ते में 5 दिन आधे घंटे के लिए वॉक करते हैं तो आपका पेनक्रियाज, जिसकी कुछ प्रॉब्लम की वजह से डायबिटीज़ होती है, इंसुलिन का सेक्रीशन कम हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो अगर आप हफ्ते में 5 दिन वॉकिंग करते हैं कम से कम आधा घंटा, तो आपका वो पेनक्रियाज में जो बीटा सेल्स होते हैं वो इंसुलिन के सेक्रीशन को कंट्रोल में रखते हैं और आपकी डायबिटीज़ को कंट्रोल होने में, ठीक होने में मदद मिलती है।
हम्म हम्म हम्म। तो लाइफ स्टाइल से आप डायबिटीज़ को थोड़ा मैनेज किया जा सकता है या क्योर किया जा सकता है विद ट्रीटमेंट।
बिल्कुल जी, हाँ जी, With treatment.
जी जी। क्या डायबिटीज़ जेनेरिक या मैं बोलूँ पेरेंटल बीमारी या पेरेंटल डिजीज़ में आती है?
जी, डायबिटीज़ दो प्रकार की होती है, एक टाइप 1 डायबिटीज़, एक टाइप 2 डायबिटीज़।
जी। हम्म
टाइप 1 डायबिटीज़ आती है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर कहते हैं हम उसको, जो यंग एज में होती है।
ओके। हम्म।
आजकल बच्चों में भी मिलने लगी है डायबिटीज़, और इसका सबसे बड़ा कारण फास्ट फूड या जंक फूड है।
जी। जी।
और दूसरी है टाइप 2 डायबिटीज़, जो हमारी जेनेटिक डिसऑर्डर है, जो पेरेंट्स से बच्चों को या ब्लड रिलेशंस में मिलती है, जिसमें एक स्पेसिफिक जीन
हम्म। हम्म। हम्म।
TCF7L2 का बहुत बड़ा योगदान है ये वंशानुगात बीमारी होने में।
जी। जी।
तो जेनेटिक हम इसको कह सकते हैं।
क्या खान पान की ऐसी कौन सी आदतें हैं जिनको सुधार के पेशेंट इसको कम किया, डायबिटीज़ को मतलब मैनेज किया जा सकता है या कम किया जा सकता है?
खान पान का डायबिटीज़ के इलाज में और मेंटेनेंस में बहुत बड़ा योगदान है।
जी।
हमारा खान पान जनरली कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट से मिलके होता है।
हम्म। बनता है। जी।
तो हमारी डाइट में 50 से 60% कार्बोहाइड्रेट होने चाहिए, 15 से 20% प्रोटीन्स होने चाहिए और 8 से 10% फैट्स होने चाहिए।
जी। हम्म। जी।
तो कार्बोहाइड्रेट्स में हम फाइबर युक्त डाइट ज़्यादा लें,
ले सकते हैं। हम्म।
प्रोटीन्स में लो फैट मिल्क और जो लोग नॉन वेज खाते हैं वो फ़िश ले सकते हैं, और फैट्स में N6 और N3 combination के ऑयल्स यूज़ करने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक ही ऑयल पे हमेशा नहीं रहना चाहिए, चेंज करते रहना चाहिए।
चेंज करते रहने चाहिए।
तो वो अलग अलग ऑयल लेने से हमारी बॉडी अकॉर्डिंगली मेटाबॉलिज्म करती रहती है और ये डायबिटीज़ को मेंटेन या कंट्रोल करने में मदद देती है।
जी। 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 तो आपका क्या एक्सपीरियंस है? अभी आपने कहा 25 इयर्स से अभी आपको एक्सपीरियंस है इस होम्योपैथी में, तो होम्योपैथी बेटर देन अदर आप बोले मेडिसिन्स कैसे है, मतलब थोड़ा एक्सप्लेन करें आप हमारे व्यूअर्स को।
अरुण जी, होम्योपैथी एक विशेष प्रकार की पद्धति है जो मैंने जैसे आपको बताया कि ये सिर्फ सिम्टम्स पे ट्रीट नहीं करती जैसे बाकी पद्धतियों में होता है।
जी। हम्म। जी। जी।
होम्योपैथी हम पेशेंट की नेचर को भी देखते हैं, उसके कॉन्स्टिट्यूशन बनावट को भी देखते हैं, उसके लाइफस्टाइल को भी देखते हैं, और उस हिसाब से हमारी दवाई एक नेचुरल प्लेन पे काम करती है।
हम्म। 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 जी।
तो वो नेचुरल प्लेन, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि बीमार को ठीक करती है, तो वो नेचुरल प्लेन बॉडी में एक हार्मोनी क्रिएट करता है।
हम्म। हम्म।
तो हार्मोनी क्रिएट होने से आपका सारा शरीर एक संतुलन में चलता है।
जी।
तो बीमारी ऑटोमेटिकली, जब शरीर संतुलित चलेगा तो बीमारी ऑटोमेटिकली ठीक रहेगी।
हम्म। जी। तो होम्योपैथी में कंप्लीट ये क्योर किया जा सकता है इसको?
कंप्लीट क्योर है। जी जी, इसकी संभावना बहुत ज़्यादा है।
जी। तो जो ऑलरेडी इंसुलेट हो रहे हैं पेशेंट इसके लिए, डायबिटीज जो पेशेंट है, तो उसके लिए आप उनको भी क्योर किया जा सकता है?
उनको भी क्योर किया जा सकता है, और अगर वो ऐसी स्टेज पे हैं कि क्योर पॉसिबल नहीं है तो उनकी इंसुलिन की डोजेज तो 100% कम की जा सकती है।
जी। कम की जा सकती है, ख़त्म की जा सकती है?
बिल्कुल। ख़त्म अगर वो इरिवर्सिबल प्लेन में नहीं जाए गए तो ख़त्म भी हो सकती है।
जी। डायबिटीज़ का एक एज फैक्टर का कोई उस पर रोल रहता है?
जी, एज फैक्टर डायबिटीज़, जैसे एक मैंने भी आपको पहले भी बताया, डायबिटीज़ दो प्रकार की होती है, टाइप 1 और type 2।
Ji.
Type 1 generally young age में मिलती है और टाइप 2 मिलती है मिडिल एज ग्रुप में।
जी।
तो वो मिडिल एज ग्रुप वाले हमारे WHO world health organisation के रिकॉर्ड्स के हिसाब से या स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से 32 मिलियन पीपल आज की डेट में डायबिटीज़, टाइप 2 डायबिटीज़ से ग्रसित हैं।
जी। 32 मिलियन और ऑल ओवर the world?
32 मिलियन, और नहीं केवल भारत की बता रहा हूँ आपको।
अच्छा, इंडिया में।
और 2030 तक 80 मिलियन लोग इस बीमारी से ग्रसित होने की संभावना है, केवल भारत में।
ओके।
और जो डायबिटीज़ का डेथ रेट है वो 77% बढ़ जाएगा 2020 तक।
ओके। तो आपने डेथ रेट की बात की, तो डायबिटीज़ होने के बाद पेशेंट को किन किन परेशानियों का या किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, थोड़ा बताएं।
देखिए, डायबिटीज़ पूरे शरीर से जुड़ी हुई मेटाबॉलिज्म डिसऑर्डर है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है, जो हमारे शरीर के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट्स का डाइजेशन या मेटाबॉलिज्म हो रहा है, वो डाइजेशन के दौरान वो ग्लूकोज में परिवर्तित होता है।
जी। जी।
तो वो ग्लूकोज अगर ठीक से एब्जॉर्ब नहीं होगा सेल्स में या बॉडी में या ब्लड में रह जाएगा, तो उसकी वजह से डायबिटीज़ होगी।
ओके।
और ब्लड क्योंकि पूरे शरीर में रहता है तो वो उसका असर आंखों में भी रहेगा, विशेषतः आंखों में, किडनीज में, हार्ट में और एक्सट्रीमिटीज़ में बहुत ज़्यादा असर उसका रहता है।
रोटेशन। ये सब। ओके।
तो कॉम्प्लिकेशंस भी इन्हीं अंगों में ज़्यादा होती हैं, जैसे हार्ट अटैक, आंखों में कैटरैक्ट जल्दी होना, इन्फेक्शंस जल्दी होना, चोट का जल्दी ठीक नहीं होना, ये सारे लक्षण डायबिटीज़ ज़्यादा होने की वजह से, शुगर के बैड कंट्रोल की वजह से होते हैं।
ओके। डायबिटीज़ होने के बाद। जी जी। अनुपम जी, और कुछ अगर आप हमारे व्यूअर्स के साथ कोई आपका जो पीएचडी का नॉलेज है जो डायबिटीज़ में आपने कर रखा है, शेयर करना चाहें।
मेरा सबसे अच्छा अनुभव जो मैं अपने व्यूअर्स को देना चाहता हूँ कि अपने लाइफस्टाइल को नियंत्रित रखें,
जी। जी।
ऐसा आहार लें। हमारी कहावत है, पुरानी कहावत, जैसा आहार वैसा विचार।
जी।
तो जैसा आप आहार लोगे उसी तरह का आपका रूटीन बनेगा।
जी।
तो आप संतुलित आहार लीजिए, संतुलित जीवन पद्धति अपनाइए, तो स्वस्थ रहेंगे।
पद्धति है। जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, और आपसे रेगुलर हम चर्चा करते रहेंगे डायबिटीज और अन्य डिजीज़ पे। जी, धन्यवाद।